आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है prabhat tiwari, स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल prabhat tiwari study iq पे। SSC GD की जो है एक्सेप्टेड कट ऑफ को लेकर दोस्तों यहाँ पर मैं आ चुका हूँ कि आप लोगों के लिए सेफ स्कोर क्या रह सकता है SSC GD के लिए, ठीक है। देखिए कट ऑफ जो है कई चीज़ों पर डिपेंड करती है। सबसे पहले दोस्तों जो आपका मेन फैक्टर होता है वो होता है टोटल ऑफ प्रेजेंटेशन, ठीक है। यहाँ पर बताऊंगा अगर जिनका पेपर हो गया है उनके लिए भी और जिनका आने वाले शिफ्टों में एग्जाम है, इतना मान के चलिए सेफ जोन में, ठीक है। देखिए टोटल कैंडिडेट की बात करें तो 65 से लेकर दोस्तों 60 से 65% जो है अभ्यर्थी प्रेजेंटेशन दिखा रहे हैं SSC GD की परीक्षा में। तो ओवरऑल हम मान सकते हैं दोस्तों कि यहाँ पर लगभग 35% अभ्यर्थी अनुपस्थित हो जाएंगे SSC GD की परीक्षा में, ठीक है। तो टोटल बात करें तो दोस्तों लगभग 54 लाख से अधिक फॉर्म को डाला गया था, अप्रॉक्सी मान के चल रहा हूँ, और जिसमें से दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं लगभग आपके दोस्तों यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे लगभग 20 से 25 लाख अभ्यर्थी दोस्तों यहाँ पर परीक्षा को छोड़ेंगे, ठीक है। तो कुल मिलाकर के 35 लाख अभ्यर्थी मान के चल रहे हैं परीक्षा में अपीयर होंगे। तो कुल मिलाकर दोस्तों यहाँ पर कंपटीशन कम हो गया, ठीक है। दूसरी बात दोस्तों यहाँ पर पिछली बार की अपेक्षा सीटों की संख्या दो गुनी है, तो यहाँ पर भी आपकी कट ऑफ असर डालेगी। तीसरी बात दोस्तों नंबर ऑफ टाइम देख रहे हैं, 60 मिनट में आपको 80 क्वेश्चन दिया गया है और बहुत सारे अभ्यर्थी टाइम मैनेजमेंट नहीं कर पाए, सही क्वेश्चन आते हुए क्वेश्चन को गलत करके आए, ज़्यादा क्वेश्चन अटेम्प्ट करने के चक्कर में, ठीक है। तीसरा फैक्टर यहाँ पर आ गया है। अब यहाँ पर बात आ जाती है कि जिनका आगे के शिफ्टों में एग्जाम है पहले वो सुन लीजिए, उसके बाद जो पेपर दे के आए हैं उनके लिए सेफ स्कोर बताऊंगा। लेकिन प्लीज़ यार आप लोग जिनका पेपर हो गया है कमेंट सेक्शन में अपना सेफ स्कोर लिखना जो आप लोगों ने सही किया, ठीक है। चलिए देखिए अगर आप लोगों का पेपर आने वाले शिफ्टों में है तो कोशिश करिए आप लोग आ, अगर जनरल कैंडिडेट है तो 55 अगर बना के आ रहे हैं तो बिल्कुल आप सेफ जोन में हैं, आपको कोई ना कोई पोस्ट देखने को मिल जाएगी, ठीक है। मनचाही पोस्ट नहीं तो लेकिन हाँ बीएसएफ और आपका यहाँ पर सीआरपीएफ में से एक पोस्ट मिलना 100% दोस्तों स्वाभाविक है, ठीक है। और वहीं ओबीसी से अगर आप 50 से 51 करके आ रहे हैं तो बिल्कुल सेफ जोन में आ रहे हैं, कतई आप लोगों का सिलेक्शन होने से कोई नहीं रोक सकता, ठीक है। ईडब्ल्यूएस भी है तो 51 करके आ रहे हैं तो बिल्कुल आपका हो जाएगा फाइनल सिलेक्शन तक। वहीं पर एससी कैंडिडेट की बात कर ले तो 47 के राउंड अगर आप अटेम्प्ट करके आ रहे हैं तो बिल्कुल सेफ जोन में आ जाते हैं, ठीक है। एसटी की कैंडिडेट की बात कर ले तो 45। अब यहाँ पर बता देते हैं दोस्तों कि जो आप लोगों का है कितने नंबर आप क्वेश्चन कहां से बना सकते हो। देखिए हिंदी से कम से कम तो यहाँ पर 16 से 18 क्वेश्चन हर बंदा बना के ही आएगा, ठीक है। मान के चलिए दो चार क्वेश्चन जो आपका यहाँ पर पर्यायवाची से है वही मैं मान के चल रहा हूँ छूटेगा, बाकी आप लोग कर सकते हैं 16 से 18। और वही मैथ की बात करें जिनका मैथ भी वीक है वो भी कम से कम 14 क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर बना देंगे। रीजनिंग की बात करें तो जिनका रीजनिंग भी ठीक ठाक, थोड़ा ठीक ठाक है, बहुत ज़्यादा नहीं, वो भी 16 क्वेश्चन बना के आ जाएंगे। और जीएस की बात करें जिनका भी कम से कम भी जीएस है दोस्तों वो भी 7 से 8 क्वेश्चन बना के आ ही जाएंगे। और तो कहीं ना कहीं यहाँ से 50 से लेकर 54 क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर बन जा रहे हैं, ठीक है। तो ये सेफ स्कोर है, बाकी आप लोग कमेंट सेक्शन में मार्क्स मेंशन करना। जय हिंद, जय भारत।